लगी असल में बहुत प्यारी लग रही है। वो दोनों ही एक दूसरे के साथ भी पर एक दूसरे से लड़ते झगड़ने की हमेशा फिराक में रहते हैं। तभी मनदीप कहती है अंगद को कि तुम बहुत ज़्यादा साहिबा के पीछे पीछे घूमते रहते हो, असल में तुम्हारा इरादा क्या है? क्या तुम सच में उसे एक्सेप्ट कर चुके हो? असल में मनदीप को ऐसा लग रहा है कि शादी हो जाने के बाद उनका लाडला बेटा अंगद अब उनसे धीरे धीरे दूर होता जा रहा है और वो अपनी वाइफ के सपोर्ट में अगर रहा तो अपनी मम्मी की कदर हमेशा करना भूल जाएगा। उसने हमेशा अपने बेटे से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखी हैं, लेकिन अब शादी के बाद उसकी प्रायोरिटीज़ भी तो बदल जाएंगी और बहुत जल्द साहिबा को तो उसने एक्सेप्ट करना ही है। असल में वो अपनी ज़िंदगी में कैसे खुश रहेगा। अब इसी बात पर साहिबा जब सारी बातें सुन लेती है, उसे लगता है कि अंगद हर छोटी चीज़ के लिए अपनी मम्मी यानी मनदीप से परमिशन लेता है, उनके बिना कोई काम नहीं करता। तो इसलिए वो जाकर वहाँ पर सब सच बता देती है कि किस तरह से अंगद उसके पीछे पीछे उसके घर तक रुक आए थे और वहाँ रुकने के लिए वो कोशिश भी कर रहे थे, लेकिन साहिबा ने ही उन्हें घर जाने को वापस बोला था। तो मनदीप को बुरा लगता है कि अंगद एक तो गलती कर रहे हैं और ऊपर से झूठ भी बोल रहे हैं। तो इन सारी बातों के बाद क्या मनदीप सच में साहिबा और अंगद को दूर करने में कामयाब रहेंगे?